दोस्तों, आज हम जानेंगे सफलता का राज। मैं इसलिए ये बात कह रहा हूँ क्योंकि जब गांव से कोई बच्चा आता है, बिल्कुल रूरल background से, छोटी सी जगह से, फिर वो अपना एक सफल जीवन तलाशता है, engineer बनने की कोशिश करता है, engineer बन जाता है, फिर scientist बनने की कोशिश करता है और वो ऐसी ही इसी दिशा में एक एक कदम आगे बढ़ करके और ISRO जैसे इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जैसे एग्जाम को टॉप कर लेता है, फिर वो नासा में अप्लाई करता है। हम आज ऐसे ही एक शख्सियत की चर्चा करते हैं। मेरे साथ हैं Suraj Prasad Mishra. सूरज रहने वाले हैं ककरैला, रीवा, मध्य प्रदेश के। Suraj, congratulations and welcome.
Thank you so much.
Suraj Kakraila, Madhya Pradesh, Rewa district के रहने वाले हैं। इनकी जो इनिशियली स्कूलिंग हुई है वो इनके गांव से ही हुई है। हाई स्कूल करने के बाद फिर इन्होंने रीवा से इंटरमीडिएट किया और उसके बाद से इन्होंने बीटेक किया भोपाल के एक प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेज से। इन्होंने ISRO में 2018 में टॉप किया, जी हाँ, फर्स्ट रैंक हासिल की। गेट 2018 में कंप्यूटर साइंस कैटेगरी में इन्होंने ऑल इंडिया रैंक 130 हासिल की एंड फिर गेट 2019 में ऑल इंडिया रैंक 82 थी। ISRO में टॉप करने के बाद इनके पास ISRO का ऑफर था, लेकिन गेट में अच्छी रैंक होने के वजह से आईआईटी में भी इनको एडमिशन मिला, आईआईटी दिल्ली से कॉल आया और इसके बावजूद इन्होंने एक अपना सपना और पाला और वो है नासा का, इन वर्ल्ड की सबसे बेस्ट स्पेस एजेंसी। और नासा में पहुंचने के लिए इनके कई राउंड्स इसमें ऑलरेडी हो चुके हैं, ये, ये कई राउंड क्लियर कर चुके हैं, लेकिन कुछ राउंड अभी इनके बाकी। आज हम इन सारे विषयों पर चर्चा करेंगे। तो सूरज, सबसे पहले तो मैं आ, जानना चाहूँगा कि आपकी सफलता में आपके परिवार का या आपके जो फ्रेंड फैमिली मेंबर्स हैं उनका क्या योगदान रहा?
सर परिवार में तो वैसे अगर कहा जाए तो केवल तीन ही लोग थे हम, मेरी पापा जी और मेरी मम्मी और मैं।
हम्म। हम्म।
तो सर पापा जी तो मेरे ड्रीम थे, मतलब गाइड गाइड उन्होंने ही करना स्टार्ट किया था एजुकेशन के लिए। और मम्मी जी का हार्ड वर्क था मेरी एजुकेशन के पीछे।
हम्म।
पापा जी सर जब मैं क्लास एट्थ स्टैंडर्ड पर था तभी एक्सपायर्ड हो गए थे।
ओह, सो सैड।
और उसके बाद मम्मी जी ने उस स्टोरी को कंटिन्यू करने के लिए, मेरी एजुकेशन की ड्रीम जो भी थे पिताजी के, उसको कंटिन्यू करने के लिए उन्होंने बहुत सारा हार्ड वर्क किया।
हम्म। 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 हम्म, हम्म।
और मम्मी जी ने अपना हर एक एफर्ट, हर एक टाइम मेरी एजुकेशन को एक हकीकत बनाने के लिए, मेरे हर सपने को हकीकत बनाने के लिए दिन रात एक कर दिया।
हम्म। तो आपकी मदर का रोल बहुत बड़ा है और आपके स्ट्रगल में उन्होंने अपने आप को भी बहुत अच्छा सपोर्ट किया आपको।
Yes sir. Yes sir.
आप एक छोटे गांव से आते हैं और छोटे गांव में बहुत सारी जो मूलभूत सुविधाएं हैं वो नहीं होती हैं।
Yes.
लोग लोगों को अच्छा गाइडेंस नहीं मिल पाता, सपोर्ट नहीं मिल पाता और बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है। तो डेफिनेटली आपने भी स्ट्रगल किया होगा।
Yes sir.
तो आप कुछ शेयर करेंगे अपने बारे में कि आपने कैसे स्ट्रगल करके यहाँ तक पहुँचे?
Sure sir, sure. Sir गांव में नाइन टेंथ की स्टैंडर्ड के लिए पढ़ाई के लिए मेरे खुद के गांव में स्कूल नहीं थी।
हम्म।
उसके लिए हमें तकरीबन 10 किलोमीटर दूर एक गांव गढ़ी नाम का गांव है, वहाँ पे एक स्कूल थी शारदा देवी मेमोरियल करके, वहाँ पे हमको पढ़ने जाना पड़ता था।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
और टेंथ में मम्मी ने मैथ की कोचिंग लगवा दी थी, तो वो, वो भी 10 किलोमीटर ही दूर था गांव से।
हम्म। हम्म। तो इतने दूर पैदल जाना आना, साइकिल साइकिल ओके।
आ, आ, नहीं सर, साइकिल, साइकिल से जाते थे अपन। तो पहले 10 किलोमीटर अपन दूर साइकिल से जाते थे मैथ की कोचिंग के लिए सुबह उठ के, और सुबह 8 बजे वहाँ पे पहुँचना होता था, तो 7 बजे हम लोग साइकिल लेके निकल पड़ते थे और 8 से 9 अपन कोचिंग पढ़ते थे।
हम्म। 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 हम्म।
और फिर वो कोचिंग के प्लेस से और मेरे स्कूल का डिस्टेंस भी लगभग 7-8 किलोमीटर था।
हम्म।
फिर उसको कवर करके अपन टेन ए, टेन ए एम पे स्कूल पहुँचते, फिर स्कूल के बाद अपन रूम मतलब घर आते, घर आते तो ये टोटली मतलब 30 किलोमीटर हो जाता था सर पर डे।
वापस। हम्म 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 हम्म।
मतलब हाई स्कूल तक अपन 2009 और 2010 में नाइन टेंथ किया तो 30 किलोमीटर पर डे अपन साइकिल से।
तो स्कूलिंग करने के बाद फिर आए इंजीनियरिंग के लिए, फिर क्या आगे की जर्नी स्टार्ट की?
सर फिर वहाँ से अपन रीवा शिफ्ट हुए इलेवन ट्वेल्थ के लिए, क्योंकि उस टाइम पे जो स्कूल से मैं पास आउट हूँ वो टेंथ तक ही थी, अब वो इलेवन ट्वेल्थ हो गई है शायद।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
और रीवा में हमने मार्तंड स्कूल से इलेवन ट्वेल्थ किया।
हम्म।
इलेवन ट्वेल्थ करने के बाद सर मैं ट्वेल्थ तक मीडियम स्टूडेंट था सर, हिंदी मीडियम स्टूडेंट था, मॉडरेट था बिल्कुल, ज़्यादा उतना ध्यान भी नहीं देता था।
हाँ। ओके।
फिर मम्मी ने मुझे एफर्ट लगा के कोटा भेजा। एक ट्रैक्टर था घर में पुराना, हाँ आईआईटी की तैयारी करने के लिए एक ट्रैक्टर था घर में पुराना सर, तो ट्रैक्टर उन्होंने सोल्ड कर दिया।
तैयारी करने के लिए आईआईटी की। हाँ। हम्म। ओ, बेच दिया।
हाँ, पुराना पापा जी का खरीदा हुआ ट्रैक्टर था, उसका नंबर मुझे आज भी याद है, 2709, और वो पता नहीं, यस सर।
हम्म, तो फाइनेंशियल काफ़ी प्रॉब्लम रही आपको। हम्म हम्म।
फिर वो ट्रैक्टर बेचने के बाद मैं कोटा गया, वहाँ पे मैंने कोचिंग से एजुकेशन ली आईआईटी के लिए।
हम्म। हम्म।
बीच में कुछ पैसों की कमी आ गई थी सर, जब मैं वहाँ कोटा में पढ़ रहा था, तो फिर मम्मी ने ज़मीन कुछ गिरवी रखे और कुछ भैंसे भी थे उस टाइम के दौरान, तो और कुछ मामा जी के साइड से भी हेल्प ली थी मम्मी ने, तो मामा जी की लोग, लोगों ने भी हेल्प किया था।
हम्म। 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 अच्छा, उन्होंने भी सहायता की।
यस सर, यस। और उसके बाद मैं फर्स्ट ईयर में था वहाँ पर, तो फ-, इस जब मैं कोटा में फेल हो गया था सर, तो मैंने डिसाइड कर लिया था कि इस बार इ-, आप कुछ करना है और इस बार जल्दी करना है।
हम्म। अब कुछ करना है।
इस बार
तो आपने गेट की प्रिपरेशन आपने कब स्टार्ट की? कब गेट के बारे में सोचा?
sir, sir, sir let me tell you sir, जब मैं फर्स्ट ईयर में था और कोटा से फेल होके आया था, तो एक कीड़ा अंदर से था कि हमने कोटा में इतने सारे मनी इन्वेस्ट किए और इतनी सारी एफर्ट लगाई, फिर भी अपन कुछ नहीं कर पाए।
हम्म। हम्म।
और उसका सिर्फ एक रीज़न था, हमने अपना इतना इतनी मेहनत की थी सर कोटा में कि अगर उतनी मेहनत कोई भी करता तो जनरली उसको सक्सेस मिलनी चाहिए। Daily 14 to 15 hour per day.
मैं हमेशा कहता हूँ कि failure is never permanent, it is always temporary, you are not failed, your success is postponed.
Yes sir, yes sir,
This ये ध्यान रखने वाली बात है कि आगे आप फिर सफल हो पाओगे।
yes sir. तो सर वहाँ से लौट के आए अपन, और यहाँ पे फर्स्ट ईयर में ही जब मैं सेकंड सेम में था तो मुझे डेट याद है, मैंने दिसंबर 2014 में made easy में एडमिशन लिया था और जून 2014 में मैंने बीटेक में, हाँ बीटेक के फर्स्ट ईयर में ही एडमिशन लिया।
हम्म, हम्म। फर्स्ट ईयर में, बीटेक के फर्स्ट ईयर में ही। हम्म,
तो सेकंड ईयर से मेरी क्लासेस चालू हुई और वो था फर्स्ट डे मेरा made easy में सेकंड फरवरी 2015।
हम्म, हम्म।
तो वहाँ से मेरी जर्नी स्टार्ट होती है सर। फिर मैंने 2015 में पूरा रेगुलर किया, 2016 में रेगुलर किया, 2017 में रेगुलर किया।
तो हर बार रिपीट किया आपने?
हाँ, और एक साल में कुछ सब्जेक्ट मैंने दो दो बार भी किए made easy में।
अच्छा।
उस टाइम पे क्या था सर, अलाउ था कि आप दो बार कर सकते हैं।
हम्म, कर सकते हैं।
तो ओएस के, सिर्फ ओएस की मेरे पास छः नोट्स हैं, एल्गो की चार नोट्स हैं जो मैंने मेरी हैंड रिटन नोट्स हैं। तो इतने कॉन्सेप्ट रिवाइज हो गए थे सर कि हर चीज़ याद हो गई थी और एवरी फैकल्टी कनेक्टेड हो गए थे, बहुत गुड कॉम्बिनेशन हो गया था।
हर बार आपने अटेंड किया। हम्म, हम्म। तो जब आपने made easy ज्वाइन किया भोपाल सेंटर में, तो वहाँ पर आपको एनवायरनमेंट कैसा मिला, कैसा आपका वो, वहाँ की पढ़ाई का आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा?
सर इन्वायरमेंट के कारण ही मैं वहाँ तीन साल था।
हम्म,
मुझे इन्वायरमेंट वो छोड़ना ही नहीं था, क्योंकि मुझे पता चल गया था कि अगर इन्वायरमेंट छोड़े तो फिर से आदतें बदल जाएंगी। सर इन्वायरमेंट आदत का बहुत बड़ा फैक्टर होता है, तो इसलिए मैं वो इन्वायरमेंट जो अपन डेली शाम को क्लास करना और डाउट डिस्कस करना और ये, मतलब एक फैकल्टी से जो कनेक्शन होता है उसको मैं तोड़ना नहीं चाहता था।
हम्म, हम्म। क्लास करना, हम्म, हम्म। वो कनेक्ट आपने जो एस्टेब्लिश किया उसको आपने कंटिन्यू, तो बीटेक के पूरे दौरान आप ना बीटेक करते रहे और साथ में क्लास करते रहे।
हाँ यस सर, वो कनेक्शन मैंने ब्रेक नहीं करना चाहता। यस सर, हाँ, जबकि मुझे गेट किए 2018 से अब 2020 आ गया, फिर भी मैं अभी भी बहुत कनेक्टेड हूँ सर लोगों से।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो वो इन्वायरमेंट में नहीं छोड़ना चाहता था। और एक स्टडी रूम था सर जो भोपाल made easy में है, और made easy से ये रिक्वेस्ट भी है कि उसको कंटिन्यू रखें और उसमें जो फैसिलिटी है थोड़ा बढ़ा ही दें, कम ना करें।
हम्म। हाँ।
तो उसका भी बहुत अच्छा रोल है, क्योंकि वहाँ पर लड़के अपन पहुँच के ग्रुप डिस्कशन करते थे after the class, before the class.
मैं हम्म,
Yes
हम्म। नहीं, इसका बहुत फर्क पड़ता है कि आपका एक रीडिंग का माहौल बन जाता है और अच्छे स्टूडेंट्स जो सिंसियर स्टूडेंट्स हैं वो जाते हैं।
yes sir, yes sir. वहाँ पर सर पिन ड्रॉप साइलेंस होता है, मतलब कोई फैकल्टी नहीं होती, 400 बच्चे होते हैं, आप सब सब पढ़ रहे हैं और पिन ड्रॉप साइलेंस है।
हम्म, फिर भी सारे पढ़ रहे हैं। Pin drop silence, that is dedication. Suraj, आपने बीटेक कहाँ से किया और बीटेक के दौरान आपको अपने कॉलेज से क्या हेल्प मिली और वहाँ कौन ऐसे टीचर थे जिनका आप कुछ न- नाम लेना चाहेंगे या उनके बारे में कुछ कहना चाहेंगे?
Sir T I T and science technocrat institute of technology and science Bhopal, वहाँ से मैंने ग्रेजुएशन किया है।
हो, right.
वहाँ पे मेरे दो एच ओ डी रहे चार साल में, एक Nitish Gupta sir, mister Nitish Gupta sir and mister Rajesh Nigam sir.
हम्म, हम्म, hmm, हम्म,
और दोनों लोगों ने मेरी बहुत हेल्प की, क्योंकि सर इंस्टीट्यूट में 75% अटेंडेंस करना मैंडेटरी होता है और मेरी अटेंडेंस क्या था सर, लेस हो जाती है इंजीनियरिंग में, तो पता ही सर आपको इंजीनियर्स अटेंड।
हम्म, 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 हम्म। और आप तो कोचिंग करने आते होंगे तो।
यस सर, तो उस उस दौरान उन उन दोनों लोगों ने मेरी हेल्प की थी और कुछ टीचर्स थे, क्लास टीचर्स थे और दोस्तों ने काफ़ी इनकरेज किया, उज्जवल मिश्रा और प्रणव और कुछ लड़कियाँ भी थी क्लास की जिन्होंने अच्छी हेल्प की, प्रोसीजन वगैरह।
हम्म। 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 तो आपकी सफलता में बहुत सारे लोगों का योगदान है।
हाँ सर, बहुत सारे लोगों का योगदान है सर, इतना
देखिए टीचर टीचर्स का जो योगदान होता है उस योगदान में कहीं ना कहीं उनकी बहुत सारी शुभकामनाएं छुपी होती हैं और वो लाइफ में बहुत मैटर करती हैं।
यस सर, यस सर। क्योंकि मैं कॉलेज कॉलेज नहीं पहुँच पाता था सर, तो वो मेरी अटेंडेंस कम होने के बाद भी मुझे एग्ज़ाम में बैठने का मौका देते हैं, तो ये मेरे लिए थैंकफुल है।
तो मेरी तरफ से भी आपके टीआईटी कॉलेज के सभी टीचर्स को और उनके उनके जो आपके एचओडी हैं, डायरेक्टर्स को, सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं और धन्यवाद। तो सूरज, आपको कभी ऐसा लगा कि किसी ने कहा हो कि आप कभी कुछ कर नहीं पाएंगे, क्यों परेशान हो रहे हैं, क्यों पैसा बर्बाद कर रहे हैं? क्योंकि नॉर्मली गांव में जब फाइनेंशियल कंडीशन खराब होती है तो ये तरह तरह के सवाल उठने लगते हैं, तो ऐसा कभी आपके साथ हुआ?
सर डायरेक्टली तो लोग मुझे आके नहीं बोले, पर मम्मी को कभी-कभी बोल दिया करते थे कि क्यों कर रही हो, पढ़ते तो सब हैं, देखो उसने इतनी मेहनत की, उसका कुछ हुआ।
हम्म। एग्जाम्पल ले लेकर के किसी और के।
हाँ, एग्ज़ाम्पल एग्ज़ाम्पल तो लोग सबसे पहले लेते हैं जिससे रियल
अब आपका एग्जाम्पल दिया करेंगे, देखो ये ISRO में टॉप करके और नासा जा रहा है।
<laughs> तो वो सारी चीज़ें होती हैं सर, बट मम्मी ने उनको हर किसी को मतलब सुना नहीं, किसी की भी मानी नहीं, लगी रही वो अपना।
हम्म।
और मैं मैंने भी मतलब जो टीचर्स कहते थे वही सुन लेता था, बाकी मैं ज़्यादा किसी से बात भी नहीं करता था।
हम्म। हम्म।
प्रिपरेशन के टाइम में सर कोई कांटेक्ट नहीं रखता था ज़्यादा।
कोई तो आपके जीवन के क्या उद्देश्य थे, किन किन एग्जाम्स को टारगेट किया और कितने अचीव कर लिए, अभी कितने करना बाकी है?
सर अगर टारगेट्स की बात करूं सर, तो सबसे पहले मैं जो फैकल्टी मुझे पढ़ाने आई थी तो वो डीबीएमएस था सब्जेक्ट।
हम्म। हम्म।
तो डीबीएमएस जब मैं पढ़ा तो उसमें से उस टाइम पे मैं रटता था सब्जेक्ट को, क्योंकि मैं हिंदी मीडियम से था, मुझे इंग्लिश भी नहीं आती थी, तो ये था कि ये डीबीएमएस है, इसको इसको रटना है बस।
हम्म। हम्म। याद कर लो।
और वो पढ़ाई का मॉड्यूल धीरे धीरे चेंज होता गया और धीरे धीरे सब्जेक्ट में जितनी बार हम पढ़े सर, उसमें सब्जेक्ट का पढ़ने का नज़रिया बदला, इसलिए हम लगे रहे सर।
हम्म। बदला। करेक्ट।
अगर मतलब उसी नोट्स को एक topper भी पढ़ता है, उसी नोट्स को एक ऐसा लड़का पढ़ता है, हाँ हाँ, पर how you read notes that is important.
हम्म। एक फेलियर वाला भी पढ़ता है। And how you grasp out of the notes and how you perform.
हाँ, उस नोट्स में सब कुछ लिखा है सर। मैं मतलब उस नोट्स को नहीं कुछ तो मेरे पास ओएस की छः नोट्स हैं और चार से दस बार तो मैंने पढ़ा भी होगा, ट्वेंटी सिक्सटी टाइम मैंने पढ़ा है उसको।
हम्म।
और फिर भी जब मैं पढ़ पढ़ता हूँ उसको तो मुझे लगता है कि इसमें कुछ नया कुछ नया है और मुझे ये पढ़ना चाहिए।
कुछ नया है। ये बिल्कुल आपने सही कहा। जब भी हम किताब को अच्छी तरीके से पढ़ते हैं तो हम देखेंगे पिछली बार कुछ मिस कर गए थे, इस बार कुछ नया मिल गया।
हाँ हाँ सर।
ये बिल्कुल ये ये समझने वाली बात है और ये ध्यान रखने वाली बात भी है।
और जितनी बार कोचिंग करें तो ये रिक्वेस्ट है, हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप आंसर देख के ना बोलें। कुछ लोग ऐसा करते हैं जैसे दूसरी बार जा रहे हैं तो वहाँ पे क्लास में बैठ के अपन क्या करते हैं सर दिखाने की कोशिश में आ, नोट्स दे, नोट्स देख लिए और सामने sir sir question answer that don't do like that.
<laughs> आंसर
मतलब आप सॉल्व करें, हाँ हाँ, आप सॉल्व करो, आप नोट्स बनाओ प्रॉपर तरीके से।
फेयर अटेम्प्ट करो। हाँ हाँ हाँ।
आप हर बार जितनी बार जाओ उतनी बार नोट्स बनाओ, क्योंकि आप ये बोलोगे कि मैं नोट्स नहीं बनाऊंगा, सिर्फ समझने के लिए क्लास आया हूँ, तो आप ना समझेंगे ना क्लास करेंगे, आपका दिमाग कहीं और होगा और सिर्फ आप क्लास में होंगे।
फिर याद नहीं रहेगा वो। हम्म, बिल्कुल सही कहा, क्योंकि सेल्फ हैंड रिटन नोट्स जो होते हैं वो एक रिवीजन में भी हेल्प करते हैं और वो आगे रिटेन भी रहते हैं जब हम याद।
यस सर, यस। जितनी टाइम लिखते हैं उतना ज़्यादा मेमोराइज्ड होता है सर।
करेक्ट। तो जब ISRO का रिजल्ट आया उस समय जब आपने देखा होगा कि ऑल इंडिया रैंक वन, तो कैसा फील हुआ?
यस सर. Yes.
सबसे पहले आपने किसको बताया?
सर रिजल्ट आया तो रोल नंबर सबसे ऊपर ही था, तो देख लिया।
हम्म।
और उसके बाद अ, मैंने रेड्डी सर, सर मैं आईआईटी दिल्ली पे था।
कहाँ थे उस समय आप? अच्छा, एमटेक करने आ गए थे।
हाँ, एमटेक करने आ गया था, 14 जुलाई से क्लास थी मेरी।
हम्म, हम्म।
और तो सबसे पहले रेड्डी सर को मैंने प्रॉमिस किया था सर कि मतलब हाँ, सुबह रेड्डी सर वो एलगो पढ़ाते हैं, तो वो मुझे हमेशा बोलते थे कि 4 साल से पढ़ रहा है तू, फर्स्ट रैंक नहीं लाया तो जान से मार दूँगा तुझे, मजाक मजाक में।
सुब्बा रेड्डी को। हम्म।
तो मैं बोला सर हाँ, I will kill you.
I will kill you.
वो समय तो सम, ऐसे ही बोलते हैं कि I will kill you, definitely I will kill you, if somebody is not giving answer I will cut your tongue. <laughs> और सब फैकल्टी का ये था कि रिजल्ट क्या है, रिजल्ट क्या। अब रिजल्ट तो अपन पहले ही रिस्पॉन्स शीट से जोड़ लिए थे, 68.67 नंबर आ रहे थे मेरे, तो मुझे तो पता था कि ये ईयर वन आएगी नहीं, तो मैंने नंबर ही चेंज कर दिया।
हम्म।
मैंने कहा चुपचाप नंबर बदल दो।
तो आपको ये तो सूरज, जब आपने दूसरी तीसरी बार कोचिंग की made easy में, तो उस समय तो फीस की प्रॉब्लम आई होगी, आपकी इकोनॉमिक कंडीशन खराब है, तो कैसे मैनेज किया?
यस सर, वो अपन क्या थे, क्या किया था सर मम्मी ने कि बैंक से लोन लिया था, वो किसान क्रेडिट कार्ड आता है, आपको पता ही होगा सर।
हम्म। हम्म, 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 मध्य प्रदेश।
तो टू लाख एट्टी थाउजेंड रुपीज़ मम्मी ने कर्ज निकाला, वो आज भी सबमिट करना बकाया है सर। <laughs> और कुछ ज़मीन गिरवी रखी थी, वो आज भी बकाया है सर, वो गिरवी है, फोर्टी थाउजेंड में भी गिरवी है अभी भी, उनको मैंने रिटर्न नहीं लिया क्योंकि ये, ये मुझे उस टाइम पे पुश करती है अभी भी कि मैं इस कंडीशन से आया हूँ, मुझे ये चीज़ भूलना नहीं चाहिए मुझे।
हाँ, हाँ। ओ। हम्म। ये इंस्पायर करती हैं।
हाँ, इसलिए मैंने उसको मतलब अभी भी गिरवी रखा है, रहने दिया।
हम्म।
तो 2 ईयर की मैंने फीस सबमिट कर दी थी सर उन पैसों से, और थर्ड ईयर में सर मैंने रिक्वेस्ट किया था, आपको अगर याद हो तो आपने कुछ हेल्प भी की थी मेरी, अगर आपको याद हो, क्योंकि आप तो लाखों लोगों की हेल्प करते हैं तो पता नहीं आपको याद भी है नहीं।
हम्म। हम्म। विजय ने रिकमेंड किया था, मैं भोपाल सेंटर में उस समय आप आए थे, मुझे याद है।
हाँ सर, सब हाँ हाँ सर, विजय तिवारी ने ही,
फिर एक एप्लीकेशन आपने दी, I think it is same place.
हाँ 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 हाँ। और मेरे पीछे एक लड़का था सर, वो भी मतलब अच्छा किया, वो भी एप्लीकेशन लिखा था।
Great.
हम्म।
सूरज, आगे बढ़ते हैं कि आपने अपनी मदर को रिजल्ट के बारे में कब बताया? क्योंकि आपने इधर तो सुब्बा रेड्डी जी को फ़ोन कर दिया, <laughs> आप यहाँ थे, तो मदर को कैसे पता लगा उनको आपके कि आपने टॉप कर लिया?
यस सर। सर ऐसा था कि वो टाइम इतना तेज़ निकल रहा था सर कि मम्मी को मैं बताना बताता भी नहीं जल्दी।
हाँ।
जैसे कि मैं आज यहाँ आया हूँ, मैं आज भी मम्मी को नहीं बताया कि मैं इंटरव्यू देने जा रहा हूँ।
हम्म। <laughs> तो क्यों नहीं बताते हैं आप मम्मी को?
सिर्फ मैं हो गया सर, वो अपना वो, वो सर वो अपना काम करती हैं गाँव में, और मैं नहीं चाहता कि उन सारी
उनका तो हक है, आप उनसे शेयर करिए सारी चीजें। आप चाहते हो कि उनको तब पता चले जब सब फाइनल हो जाए। <laughs> सरप्राइज देना चाहते हो आप।
<laughs> तो आ, उनको लोगों से ही पता चला सर, न्यूज़पेपर वगैरह से।
हाँ।
और 6 लैंग्वेज में न्यूज़पेपर उस टाइम पे जब मेरा रिजल्ट निकला था तो 6 लैंग्वेज में न्यूज़पेपर था।
हम्म।
तो जो मेरे यहाँ से गांव से सूरत कमाने गए थे लोग, उन्होंने फोटो की फोटो देखी तो वो बोले तो मेरे गांव के हैं। <laughs> कुछ मेरे ननिहाल के लोग जो बॉम्बे वगैरह में काम करते थे सिलाई मशीन की फैक्ट्री में, वो लोग कॉल कर रहे थे सर।
हम्म। तो आपके गेट में तो अच्छी रैंक थी, आईआईटी दिल्ली में एडमिशन मिल गया, फिर ISRO में आप टॉप टॉप कर गए, फिर अचानक नासा का ख्याल कहाँ से आ गया?
यस यस सर।
और नासा वर्ल्ड की बेस्ट स्पेस एजेंसी और नासा तक पहुँचना, तो कैसे ख्याल आया इसका कि आई मीन आपको इंस्पिरेशन कैसे मिला इसका?
सर जब मैं दो तीन साल made easy किया तो उसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये था कि मेरा जो इन्वायरमेंट था, मेरा जो कनेक्शन था वो काफ़ी ब्रॉड हो चुका था।
हम्म। हम्म, हम्म।
अभी भी सर ऐसा है कि इंडिया में ऐसा कोई कंप्यूटर साइंस का फैकल्टी मतलब पीएसयूज नहीं है ऐसा कि जहाँ पे अपने टच के एक दो बंदे ना हो, ऐसी कोई आईआईटीज नहीं है।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ मैं ये मैं ये हाँ हाँ ये ये मेरा कनेक्शन है आज भी और उस टाइम पे भी था दो साल पहले जब मैं 2018 पे भी निकला था कि मतलब यहाँ पे होम मिनिस्ट्री में एक शिवम पारोलिया जी scientist हैं, ECIL में गिरजेश पटेल हैं, IOCL, ONGC Swati लड़कियाँ वगैरह हैं, यहाँ पे दो जूनियर हैं, कोमल अभी भी आईआईटी दिल्ली में पढ़ती हैं।
ये ये made easy की खूबी है, यहाँ से बच्चे हर जगह गए हुए हैं। हाँ, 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 हाँ,
तो ये सारे जूनियर्स थे और कनेक्शन अच्छा हो गया था सर।
अच्छा।
आ, मतलब जो लड़के पास आउट हो, जैसे 2015 बैच में जो था तो वो 2017 में पास आउट हो गए थे आईआईटी वगैरह से।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो जब मैं 18 में पहुँचा तो उनके पास एक एक साल का वर्किंग एक्सपीरियंस, हाँ, तो वो मुझे वो मुझे गाइड दे रहे थे कि देख आ, देख अब ऐसा करना है, अब ऐसा करना है, तो वो चीज़ बहुत बेनिफिशियल थी।
एक्सपीरियंस था, तो उनसे सीख लिया आपने। हम्म। तो लर्निंग ना हमेशा पढ़ के ही नहीं होती, लेकिन अपने दोस्तों से बात करके, सीनियर से बात करके, टीचर से बात करके भी लर्निंग होती है। तो ऑफ कोर्स पढ़ाई करके आप सीख सकते हो। तो इन सब चीज़ों में तो नासा, देखो engineer, engineer से scientist, scientist <laughs> से अब एस्ट्रोनॉट। <laughs> तो नासा में आप जा, जा रहे हैं तो नासा का सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, क्योंकि बड़ा कॉम्प्लेक्स है selection procedure और बड़ा लेंदी है प्रोसेस।
Yes sir, yes sir, it is very complex. Yes
कितने राउंड्स इसमें होते हैं, प्रोसीजर क्या है और इसमें अप्लाई कैसे करना होता है?
सर, पहले तो मैं ये बताना चाहता हूँ इट इज़ नॉट easy. अगर आप केवल सिंपल background से हैं और केवल बीटेक engineer हैं तो आपको बहुत बहुत टफ है, ये इम्पॉसिबल टाइप का है।
हाँ। हम्म।
पर अगर आप एक अच्छे लेवल पे पहुँच जाते हैं, आपकी इंडिया इंडिया लेवल पे एक अच्छी पहचान है, जैसे कंप्यूटर साइंस में आपको सब लोग जानते हैं, क्योंकि इसमें सर सबसे पहले आपको यूएसए जॉब अकाउंट करके आता है जो यूएस गवर्नमेंट का है, उसमें आपको प्रोफाइल क्रिएट करनी पड़ती है।
हम्म। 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 हम्म।
उसके बाद वो अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड देते हैं।
हम्म। किस वेबसाइट में प्रोफाइल क्रिएट करते हैं?
लॉगिन sir USA job account करके आता है, USA job, USA job आता है, वो जैसे ही टाइप करेंगे इंटरनेट में यूएसए जॉब वो आ जाएगा पूरा प्रोफाइल बिल्ड का।
Okay, USA, right, राइट, हम्म, आ गया, वहाँ पे अपने प्रोफाइल क्रिएट करिए।
हाँ, उसके बाद जॉब्स ओपनिंग वो दिखाते रहते हैं, फिर अपना रिज्यूम बिल्ड करना पड़ता है उसमें, that is the main part of the selection.
ठीक है, ठीक है। तो resume is the basis of the screening.
हाँ, रिज्यूम is the, और रिज्यूम के देखने के बाद ही एप्लीकेशन फॉर्म आता है।
Okay, ओके, मतलब वो सबको नहीं मिलता फॉर्म, वो रिज्यूमे से शॉर्टलिस्ट करते होंगे कि इसका रिज्यूमे ठीक है, इसका थोड़ा हेल्दी है, इसको नॉलेज है, इसकी रैंक अच्छी है, इसका एकेडमिक अच्छा है, तो इसको फिर शॉर्टलिस्ट किया।
ऐसा नहीं है सर कि एप्लीकेशन फॉर्म, हाँ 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 sir, I want to add something about resume.
सर रिज्यूम में ऐसा है कि सबसे पहले आपका BTech percentage more than eight point होना चाहिए।
हम्म।
और दूसरी चीज़ ये है कि आप इंडिया का प्रेस्टीज कोई एग्ज़ाम टेक्निकल का क्वालिफाई हो, या तो वो टी I F R हो, या तो जी एस टी हो, और या तो फिर गेट हो गया अपना।
हम्म। हम्म।
गेट तो मतलब करना ही करना है।
हम्म।
और उसके बाद लेटर ऑफ रिकॉग्नाइजेशन आपके एचओडी का होना चाहिए कि आप गुड थे, अच्छे स्टूडेंट, हाई एकेडमिक, और आपके डायरेक्टर का होना चाहिए।
हम्म। अच्छे थे, एकेडमिक परफॉर्मेंस अच्छा था। हम्म।
और उसके बाद फिर आते हैं सर प्रोजेक्ट पे।
हम्म।
तो प्रोजेक्ट पे आपके पास तकरीबन minimum eight to ten eight to ten जो है प्रोजेक्ट असाइनमेंट के आपके पास रिकमेंड लेटर होने चाहिए।
हाँ। रिकमेंडेशन लेटर्स।
हाँ, कि आपको ये प्रोजेक्ट मिले थे और आपने इतने ग्रेड के साथ इसे फाइनल किया। और ये आपको तभी मिल पाएंगे जब आपके फ्रेंड अच्छे कंपनी में होंगे, अच्छी जगह काम कर रहे होंगे, क्योंकि तभी आप हाँ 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 yes yes sir yes sir.
हम्म। अच्छा, आपने काम किया होगा, आपने उतने वर्क किए होंगे, उसके अकॉर्डिंग आपने उसको कंपाइल करोगे। ठीक है, उसके बाद फिर कितने राउंड्स होते हैं सिलेक्शन में?
सर वैसे तो इसमें exam to exam, person to person इसमें वो गोल डिसाइड करते हैं कि इसको किस वे में रिक्रूट करना है हमें।
हम्म। हम्म।
जैसे मेडिकल ऑफिसर हो गए उनका प्रोसीजर अलग होता है, जैसे scientist हो गए उनका प्रोसीजर अलग हो गया, जो पीएचडी बेस पे अप्लाई में करते हैं उनका अलग हो गया, जो पीएचडी प्लस एक्सपीरियंस में करते हैं उनका अलग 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 बेस।
हम्म। हम्म। उनका अलग अलग होता है। तो बीटेक के बाद जो आप जिस लेवल पे आप अप्लाई कर रहे हैं उसमें कितने राउंड्स हैं?
जी सर। सर बीटेक के बाद सबसे पहले स्क्रीनिंग होता है, स्क्रीनिंग में कोडिंग राउंड होता है।
हम्म।
तो कोडिंग में सिंपली सी प्रोग्राम्स आते हैं, आपको लैंग्वेज डिसाइड करनी पड़ती है कि किस लैंग्वेज में आप कंफर्ट हो, आइदर सी, पाइथन, जावा, इन तीन तीन चार में से आप एक को चूज कर लेते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैं सी में क्या था, सी गेट से किया था तो सी में ज़्यादा कंफर्ट था।
करेक्ट।
तो सी मैंने सी सी की कोडिंग की मैंने प्रैक्टिस की, उसमें बाला सर का बहुत बड़ा हाथ था। बाला सर और रेड्डी सर ने बहुत अच्छा किया।
हम्म। हम्म। वो तो ऑपरेशन ऑपरेटिंग सिस्टम के टीचर है।
हाँ हाँ, ऑपरेटिंग सिस्टम और डाटा स्ट्रक्चर पढ़ाते हैं। और रेड्डी सर ऑलरेडी माइक्रोसॉफ्ट में जॉब कर चुके थे, आपको तो पता ही होगा सर।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने मुझे बहुत सारी चीज़ें यूएस के बारे यूएस के बारे में बता दी थी कि कोडिंग ऐसे होती है वहाँ पर, ये ये करना है, ऐसे ऐसे करना है।
बता दी।
तो उस चीज़ों पे दोनों लोगों ने मेरी अच्छी हेल्प की थी। तो कोडिंग राउंड निकल गया अपना। रीजनिंग मेरा पहले से ही शानदार था, जब मैं फर्स्ट ईयर में था तभी रीजनिंग कर लिया था। तो कोडिंग और रीजनिंग के बाद फिर एल्गो का टेस्ट हुआ।
हम्म।
एल्गोरिथम मैं चार बार पढ़ा था रेड्डी सर से।
हम्म।
उसके बाद मैंने C L S C L R S पढ़ी थी, और उसके बाद सर एक आध दो बुक्स और पढ़ी थी।
हम्म। अच्छा।
तो बुक बुक भी पढ़ी थी और क्लास किया था। तो मेनली जो था वो जो याद रहता है वो आपको कमी रहता है, आप चाहे जितनी बुक पढ़ लें। तो कुछ अपने को
तो ये सारे रिटन राउंड होते हैं या कहीं पर वर्बल स्किल्स या फिर स्पीकिंग स्किल्स भी टेस्ट होती हैं?
सर पहले रिटर्न होगा, फिर उस सब्जेक्ट का वर्बल होगा।
हाँ।
हाँ, वो स्काइप पे होता है, आइदर स्काइप या तो फिर आप उनके वो सेंटर डिफाइन कर देंगे, आप वहाँ जाके दे सकते हैं।
हाँ। तो आपको कभी फील हुआ कि एक्सप्रेशन स्किल्स में कोई दिक्कत? आप तो हिंदी मीडियम से आते हैं।
सर इसकी ट्रेनिंग मुझे बाला सर देते थे, रेड्डी सर देते थे। अभी मैं जब मैं इंटरव्यू के लिए आया था तो उन्होंने मुझे बोला कि फाइव मिनट में you should have to tell whole OS to me, please explain me and stand up.
हम्म। hmm. hmm.
ये अभी पर कल की बात है सर, जब मैं यहाँ आ रहा था उसके एक दिन पहले की बात है, क्योंकि अभी मेरा ओएस का इंटरव्यू होने वाला है, तो मुझे फाइव मिनट में पूरा ओएस कैसे एक्सप्लेन करना है और कैसे क्या बोलना है, ये सारी टर्मिनोलॉजी सिखाते थे।
हम्म।
और मुझे मतलब एक तरीके से बिल्कुल फ्रेम कर दिया जाता था, जैसे कि एल्गो का है तो मैं मेरे दिमाग में सोते जागते एल्गो ही चलता था।
तो तो ये आपको स्पेशल हेल्प किया टीचर ने, made easy के टीचर ने।
हाँ, इसकी तो कोई फीस नहीं है सर।
<laughs> नहीं, उनका पर्सनल कनेक्ट है आपका उनके साथ, और I will appreciate and definitely appreciate your efforts and the teachers efforts.
ये तो अपना <laughs> ये तो मेरा पर्सनल कनेक्शन है।
हम आगे बात करते हैं कि सैलरी की, कि नासा में अप्लाई करने का जो आपका मेन एम था, तो वहाँ पे क्या सैलरी स्ट्रक्चर है जो बीटेक स्टूडेंट्स है?
Sir sir level of the salary जैसे जी एस सेवन है वो बीटेक बीटेक स्टूडेंट के लिए है, और जी एस टेन है जो वो पी एच डी स्टूडेंट के लिए है विदाउट एक्सपीरियंस, और जी एस इलेवन है जो वो पी एच डी है विथ एक्सपीरियंस।
हम्म, हम्म, ठीक है, तो मिनिमम हो गया जी एस सेवन।
हाँ, जी एस सेवन जो है कि thirty thirty three thousand dollar to forty four thousand dollar U S dollar.
तो कि, कितना मिल जाता है मतलब offer? hmm, Annual.
Yes sir, annual. ये इसमें आपका हाउस अलाउंसमेंट और हाँ एच ए टी ए ये ये सारी चीज़ें अलग हैं, वो खुद नासा इनसाइट सेंटर प्रोवाइड कराती है।
हम्म, और ये नहीं है, ये अलग हो गया। ओके,
अगर yes sir, in hand salary है सर ये।
ग्रेट, राइट।
यस
तो ये तो रहा ग्रेड सेवन जिसको आप कहते हैं। And now let us discuss something about the study environment, friend circle. देखो, पढ़ाई करने में बहुत सारे पैरामीटर्स हैं, तो दोस्तों का क्या रोल रहा, आपका रूम एनवायरनमेंट कैसा होता था, पढ़ाई करने में आपको क्या-क्या चीज़ें अभी याद हैं कि आपके दोस्तों ने आपको हेल्प की?
यस सर। सर मैं फर्स्ट फर्स्ट पहली बार जब made easy आया था तो मेरा नवलजीत नवलजीत दोस्त बने थे, वो टीसीएस की जॉब छोड़ के आए थे कोचिंग करने, और टीसीएस में उनका फाइव लाख, हाँ मैं फर्स्ट ईयर में था तो मेरे लिए तो टीसीएस ही तो <laughs> बहुत था फाइव लाख के पैकेज में, तो वो मेरा फर्स्ट डे था उनके साथ।
हम्म, हम्म, हम्म। और आप फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में थे। <laughs>
तो उन्होंने बोला तो मुझे पता चला कि लोग टीसीएस भी छोड़ के ये करने आते हैं तो अपन अपन अच्छा कर रहे हैं।
आते हैं। <laughs>
<laughs> तो वो मेरे फर्स्ट दोस्त हैं और वो अब जेपी यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं और he is passed out from IIT Dhanbad and is very intelligent person sir.
great. तो नवलजीत को भी आपकी तरफ से बहुत बहुत, अ, मतलब धन्यवाद।
और उन्होंने शादी कर ली जो सर, मैं जब 2018 में made easy में था तभी उन्होंने शादी कर ली थी।
हाँ, तो उनका जॉब प्लेसमेंट हो गया, अब आप उस समय बच्चे थे, वो बड़े थे तो। <laughs>
<laughs> और उसके बाद सर 2017 में शुभम पटेल, शिवम पटेल और शुभम यादव, शुभम यादव आईआईटी खड़गपुर के पास आउट हैं सर, और सेल्स फोर में काम कर रहे हैं, सेल्स फोर्स कंपनी हैदराबाद।
हम्म, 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 अच्छा।
और रौनक खेमचंदानी सर हैं जो ओरेकल में काम करते हैं और ये आईआईटी मद्रास से पास आउट हैं।
हम्म। आप अभी कोडिंग की बात कर रहे थे, कोडिंग की सिखाने की, तो कोडिंग में किसी से और हेल्प ली आपने या?
सर एक एल्गोरिथम का इंस्टीट्यूट है हैदराबाद में, तो वहाँ के बारे में बाला सर ने बताया था।
हाँ, हाँ,
वहाँ एक टीमा रेड्डी सर हैं, तो अपन ऑनलाइन भी हेल्प ले सकते हैं और ऑफलाइन भी हेल्प ले सकते हैं।
हाँ, हम्म।
और हाँ, तो वो फ्रेंड हैं बाला सर के, है ना, तो उन्होंने मुझे, हाँ तो बाला सर तो वो मेरे गाइडेंस टाइप के थे, तो वो जैसी मेरे पास प्रॉब्लम आती थी, अच्छा ये है नेक्स्ट, तो ऐसे करना है, ऐसे करना है, ये चीज़ें हैं।
अच्छा, उनसे आपने हेल्प ले ली। अच्छा, अच्छा, अच्छा। फिर पर्सनल लेवल पे हेल्प कर दी आपकी। ग्रेट।
तो Suraj, you have cleared GATE and then you have topped in ISRO. तो कुछ अपनी एक ऐसी कोई स्ट्रैटेजी है जो आप शेयर करना चाहोगे पढ़ाई करने की, क्योंकि गेट में भी अच्छी रैंक है आपकी और ISRO में तो टॉप किया है।
सर मेरे पास एक बेनिफिट था सर, मैंने स्टार्ट बहुत अर्ली किया था, तो उसमें क्या था कि ज़्यादा प्लान बनाने की ज़रूरत नहीं थी।
हम्म, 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 हम्म,
Made easy itself is plan, three time revision, three time test series, तो कुछ ज़्यादा प्लान <laughs> करने की ज़रूरत नहीं थी, सिंपल एफर्ट लगाने की ज़रूरत है।
hmm, hmm. तो आपने उस प्रिंसिपल को फॉलो किया, प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट है।
हाँ हाँ, प्रैक्टिस मैंने खूब की सर। वर्कबुक मेरे पास थी, तीन तीन वर्कबुक है मेरे पास, दो दो तीन तीन।
हम्म, हम्म,
तो मेरे ये था कि एक एक वर्कबुक में अगर एक एक भी टिक लगा रहेगा तो थ्री टाइम वर्कबुक हो जाएगी।
हम्म। तो आपने कई बार प्रैक्टिस की, परफेक्शन आपको लेके आए।
Yes sir, yes sir. हाँ
एग्जाम में जब आप अपीयर होते थे तो गलतियाँ कितनी होती थी या बिल्कुल एक्यूरेसी लेवल मेंटेन करके चलते?
सर, एक्यूरेसी मेरा जो न्यूमेरिकल आंसर टाइप क्वेश्चन है उसमें बिल्कुल कम है सर, क्योंकि सर इसी कारण से मैं रेड्डी सर को दिया हुआ प्रॉमिस नहीं पूरा कर पा रहा था।
हम्म, हम्म, हम्म,
जब मैं 2018 में अपीयर किया था सर, तो मेरा परफॉर्मेंस बहुत अच्छा चल रहा था, मुझे चीज़ें बहुत अच्छे से आती थी, मेरी क्लैरिटी बहुत अच्छी थी।
हम्म, हम्म, हम्म,
जो इवन दोस्त मेरे scientist हैं जैसे शिवम पारोलिया यहाँ होम मिनिस्ट्री में हैं, तो ये सारे लोग बोलते थे कि तुम्हारा हो जाएगा, तुम्हारी शायद टॉप टेन में आ जाओगे, आ जाओगे।
हम्म।
मैंने कहा लेट मी सी, पर वो मेरी एक्यूरेसी थोड़ा कम थी सर उस टाइम पे।
और आपके जो घर के रूम का जो पढ़ाई का एनवायरनमेंट होता है और कैसा क्या?
वो सर सब राम कुमार सर लोग जाते रहते हैं तो देखते रहते हैं, तो वो मॉडिफाई करवाते रहते हैं कि यहाँ पे एक और बोर्ड लगा दो, यहाँ पे एक और ये लगा दो।
हाँ। तो आपने क्या-क्या टारगेट बना रखा है? अब आपको NASA is the final destination या कुछ अभी और करने का मन है?
नहीं सर, यूपीएससी तो करना ही है सर। और हाँ मैंने हाँ हाँ मैं सर एक साल की प्रिपरेशन भी कर चुका हूँ सिविल सर्विसेज की।
अच्छा, यूपीएससी भी करना है, सिविल सर्विसेज <laughs> कर रहे हो आप। तो, तो एमटेक आपने कंप्लीट किया?
हाँ, एक बार मेरा मेरा पूरा सिलेबस मोटा मोटा एमटेक कंप्लीट नहीं किया सर, ड्रॉप कर दिया, बहुत सारी चीज़ें ड्रॉप की सर बीच में।
ड्रॉप कर दिया। हम्म, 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 क्योंकि हम्म,
मैंने टी I F R का एग्जाम दिया सर, मेरा रिजल्ट निकला, मैं इंटरव्यू में नहीं गया, टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ फंडामेंटल।
ओके, तो अभी आप फोकस कर रहे हैं नासा पर और यूपीएससी साथ में प्रिपरेशन कर रहे हैं।
हाँ हाँ सर, यूपीएससी एक साल हो गया है और नासा तो सर सुबह सुबह चार पाँच घंटे सब्जेक्ट रिवाइज करता हूँ, दो मैं।
तो कभी नेक्स्ट आईएएस का नाम सुना है यूपीएससी की तैयारी में?
सर नेक्स्ट आईएएस सुना है और सर अभी तो किया नहीं सर नेक्स्ट आईएएस में कोचिंग फ्रैंकली स्पीकिंग, और मैं हूँ made easy से इतना क्लोज हूँ पर किया नहीं है सर कोचिंग अभी।
हम्म, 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 क्योंकि नेक्स्ट आईएएस भोपाल में है नहीं, <laughs> दिल्ली में है।
<laughs> Okay sir, thank you.
तो कभी आपको नेक्स्ट आईएएस से अगर कोई हेल्प लेनी होगी तो next IAS will offer you free of cost all services, right?
Definitely sir, okay sir, हम दो लोग हैं सर, एक ऋषभ, यस सर, एक ऋषभ देव तिवारी हैं सर.
हाँ, दोनों को आप अपने दोस्त को भी लाइए। आपने इतने मेहनत करके छोटी जगह से यहाँ तक पहुँचे हैं, आपको जो भी सपोर्ट चाहिए नेक्स्ट आईएएस से या made easy से, we are always with you.
Yes sir, okay, thank you
अब सूरज, लास्ट में आपका जो फाइनल, जो ऐसे कुछ स्टूडेंट्स हैं जो रूरल प्लेस से आते हैं, इकोनॉमिकली वीक हैं, पढ़ाई कैसे करना है, स्ट्रगल कर रहे हैं, उनके लिए कुछ टिप्स आप देना चाहेंगे?
सर. जो इकोनॉमिकली वीक हैं तो मेरा मानना तो ये है कि सर पैसे कभी अगर आप निकल पड़ते हैं कहीं पे, आपको वहाँ पहुँचना ही होता है, तो पैसे आपको नहीं रोक सकता।
हम्म, हम्म,
और दूसरी चीज़ ये है सर कि इन्फॉर्मेशन और प्रॉपर गाइडेंस। मेरे साथ कुछ बच्चे गाँव से पढ़ पढ़ने के लिए निकले थे सर और वो मुझसे ज़्यादा अच्छे थे पढ़ने में, उनका माइंड भी मुझसे ज़्यादा अच्छा था।
हम्म।
सिर्फ एक चीज़ की लैकिंग थी प्रॉपर गाइडेंस की, जो मुझे फर्स्ट ईयर में मिल गई थी और उनको नहीं मिली। जो मुझे फर्स्ट ईयर में मिल गई थी वो था प्रॉपर गाइडेंस, जिसके कारण मेरा ये रूल हो गया, ये सारी चेंजेस हो गए।
तो आपने हम्म।
तो प्रॉपर गाइडेंस रखें और दूसरी चीज़ ये कि एक पॉजिटिव वे में चले, एक पॉजिटिव पॉजिटिव इंसान का साथ करें जो हमेशा आपको पढ़े, हाँ अच्छे लोगों का और गाइड।
हम्म। अच्छे लोगों का साथ करें, जो सफल स्टूडेंट्स हैं उनको फॉलो करें।
यस सर। और जो सफल स्टूडेंट है सर, जो जितना सफल है उसका गाइडेंस उतना ही अच्छा है, उसका कनेक्शन जो एनवायरनमेंट है वो उतना ही अच्छा है।
हम्म।
और कुछ लोग ऐसे होंगे कि मतलब कभी ईगो अपने अंदर नहीं लाना चाहिए, कुछ चीज़ें छोटी सी भी चीज़ करके अपन ईगो ला लेते हैं तो वो, वो
हम्म हम्म। ईगो तो आपके स्पिरिट्स को किल कर देता है।
हाँ, तो उस चीज़ पे आप, आपको रुकना नहीं चाहिए, आपको और आगे बढ़ना चाहिए और जो हम्बल होके जो लोग आपसे बेहतर हैं उनके आगे झुक के आप सीख सकते हैं।
राइट, ग्रेट। तो अगर सफल बनने का जज्बा है तो सफलता तो झक मार के आएगी और आए, आना ही पड़ेगा, क्योंकि आप इतने एफर्ट करोगे कि वो एफर्ट का उसका रिवार्ड मिलेगा ही मिलेगा।
Yes sir.
तो दोस्तों ये background कैसा भी हो, आप गांव से आते हैं या शहर से आते हैं, ये मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है कि आगे चल के आप कितने एफर्ट्स करते हैं, स्ट्रगल करने के बावजूद भी आप सफल हो सकते हैं और सफलता की बड़ी-बड़ी ऊंचाइयां हासिल कर सकते हैं। हम देखते हैं कि लोगों का सपना होता है engineer बने, engineer बनने के बाद इनका सपना था scientist बने, तो ये अपने रास्ते में सफल हो गए और नासा जैसे जो कि दुनिया का सबसे जाना पहचाना और सबसे फेमस स्पेस एजेंसी है, वहाँ पर ये जा रहे हैं। और यूपीएससी के सिविल सर्विसेज जो कि इंडिया की सबसे अच्छी गवर्नमेंट सर्विस है, उसमें जाने का इनका मन है और जज्बा है और प्रिपरेशन इन्होंने स्टार्ट की है। तो ये एक सफल कहानी है इनकी और मैं पूरी तरह से इनकी सफलता का श्रेय इनको ही दूंगा, क्योंकि इन्होंने जिस तरह से डेडिकेशन के साथ, कमिटमेंट के साथ कोचिंग अपनी तैयारी की, कोशिश की और उस कोशिश के साथ ये सफल हुए। गेट में कंप्यूटर साइंस में बहुत स्टूडेंट्स बैठते हैं, लगभग 1.2 लाख स्टूडेंट्स या उससे ज़्यादा अपीयर होते हैं।
Yes sir.
उसमें अगर आप टॉप 100 में रैंक ले आते हैं, ये अपने आप में इंपॉर्टेंट है। और ISRO की, जो कि इंडिया का सबसे बेस्ट स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, और वहाँ पर आप टॉप कर लेते हो तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल अच्छा जरूर होगा।
सर जैसे तीन चार साल मैं made easy में था तो वहाँ पर सब लोग मुझे बीटेक फ्रॉम made easy बुलाते थे, मेरे सारे दोस्त।
हम्म। <laughs>
तो जो मेरे सीनियर थे, जैसे जो उनको पता चलता था कि ये दो साल तीन साल से कर रहा है, तो वो भी मुझे सर बुलाते थे, जो मुझसे दो दो साल दो दो साल सीनियर थे।
हाँ। <laughs>
तो और सर कॉलेज के भी लोगों ने हाँ अच्छा यस सर यस सर हाँ।
तो बीटेक फ्रॉम made easy हो गया आपका, है? लगातार आप 3-4 साल यहीं पर पढ़ते रहे। चलिए, अगर made easy से ही सही अगर आपको ये मुकाम हासिल हुआ है तो ये इससे अच्छा और कुछ नहीं हो सकता। एंड हम लोगों की बहुत सारी शुभकामनाएं हैं, made easy के सारे टीचर्स की तरफ से बहुत शुभकामनाएं कि नासा में आप ऐसे ही अपने देश का झंडा बुलंद करें और यूपीएससी में जब आप अपीयर हों तो यूपीएससी में ऐसे ही रैंक लाएं जैसे कि आप ISRO में लाए हैं।
तो many many congratulations आपके पूरे परिवार के लिए, आपके दोस्तों के लिए और आपके टीचर्स के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं and I wish you all the best.
Yes, thank you sir, thank you so much.
Made easy की तरफ से आज का ये डिस्कशन मुझे उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा और इनकी इंस्पायरिंग स्टोरी से मैं खुद इंस्पायर हूँ। Thank you very much.
Thank you.
Hey guys, greetings and a very warm welcome to all the folks present out there. I will start with a small introduction so that we can connect better. I am Shubham Yadav, Masters in Computer Science and Engineering, IIT Kharagpur. Of course, no doubt, all thanks to Made Easy. Currently, I work for a cloud-based CRM company, Salesforce, here in Hyderabad. Talking about the reason I am here, Mr. Suraj, we were batchmates for around 2 years in Made Easy Bhopal Center and also tea partners on the lighter side. Apart from being one of my best friends, he used to be one of the best students, one of the best learner, and one of the most hardworking students I have ever met in my life. He used to be full of doubts, but he never gave up on them, and neither Made Easy gave up on his doubts. And as a result, you can see he has been performing rock solid in each and every exam he is a candidate of. Either it's GATE or it's ISRO, he has been topping all such exams. Also, he has cleared most of the rounds of NASA. Currently, I have heard that he has been aspiring for UPSC also. I wish him all the very best and best of luck for all his future endeavors. Keep going, brother. Good luck. Thank you.